हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे kvs Interview के लिए जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं वो, ठीक है ना। और ये डॉक्यूमेंट हम बेसिकली बात करने वाले हैं कंट्रेक्चुअल टीचर के लिए। आपको पता होगा कि अभी kvs में कंट्रेक्चुअल टीचर की वैकेंसी आई हुई आई हुई है और इसके साथ जो है कई एक स्कूल में इंटरव्यू चल रहे हैं अलग-अलग डेट पे। तो इस आ, बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसके साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और मैं kvs का इंटरव्यू देने गया था। इंटरव्यू एक एवरेज गया था, बहुत अच्छा नहीं गया था। और जो मेरे डॉक्यूमेंट जो थे लगे थे वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है ना। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको फ़ोटोकॉपी वहाँ पे लेके जानी है और इसके साथ जो है आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जानी है, ठीक है ना। तो ओरिजिनल लेके जाना बिल्कुल भी मत भूलना, ऐसा मत करना कि आप केवल फ़ोटोकॉपी लेके चले जाएँ और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप न लेके जाएँ। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका इंटरव्यू शायद ही होगा। वो डिपेंड करेगा जो वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करते हैं उनके ऊपर, ठीक है, जो वेरीफाई करते हैं उनके ऊपर। तो देखो, सबसे पहले आपको टेंथ की मार्कशीट लेके जानी है, टेंथ की मार्कशीट और टेंथ का सर्टिफिकेट। अगर आपने पहले की है तो मार्कशीट और सर्टिफिकेट अलग-अलग आता था और अब जो है दोनों का एक ही आता है। अगर दोनों का एक ही है तो ठीक है, एक ही लेके जाना है। और अगर अलग-अलग आता था मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ठीक है ना, तो आपको अलग-अलग ही लेके जाना है। इसी के साथ आपको जो है ट्वेल्थ का भी लेके जाना है। ट्वेल्थ के लिए भी सेम मार्कशीट और सर्टिफिकेट लेके जाना है। एंड इसी के साथ आपने ग्रेजुएशन में जो भी किया हो, बीए किया है आपने या बीएससी किया है, ठीक है, या फिर आपने बी कॉम किया है या फिर अदर डिग्री की है ग्रेजुएशन में, तो सेम उसको भी आपको मार्कशीट लेके जानी है। और अगर आपके पास डिग्री है तो डिग्री भी लेके जानी है, ठीक। और इसी के साथ अगर हम बात करें डीएलएड और बीएड के बारे में, तो यहाँ भी आपको मार्कशीट और डिग्री दोनों आपको लेके जानी है। डिग्री अगर आपके पास है तो ले जाओ, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ऐसा मैंडेटरी नहीं है कि आपको डिग्री भी लेके जानी है। इसके साथ आपको जो है आधार कार्ड की एक फ़ोटोकॉपी और प्लस ओरिजिनल लेके जानी है। इसके साथ कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और इनकम सर्टिफिकेट अगर आप लेके जाते हैं तो ठीक है, बट वहाँ पे ज़रूरत नहीं होती है, ठीक। एंड नेक्स्ट अगर हम बात करें स्कूल परफॉर्मा, ये जो स्कूल परफॉर्मा है ये प्रत्येक स्कूल का अलग होता है और स्कूल की वेबसाइट पे ही आपको ये मिलेगा, ठीक है ना। अगर आपने स्कूल की वेबसाइट से निकाल लिया है तो अच्छी बात है और वहाँ से आप फोटोकॉपी करा के लेके जा सकते हैं। और अगर आपने नहीं निकाला है तो कई एक स्कूल में वहाँ मिल जाता है, ठीक। और इसके साथ जितने भी मैंने डॉक्यूमेंट बताए थे वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल भी लेके जाना है, ठीक है। और ये डिपेंड करता है जो आपका डॉक्यूमेंट वहाँ पे वेरीफाई कर रहा है उसके मूड पे। अगर उसने ऐसे ही देख लिया तो ठीक है, और अगर उसने मना कर दिया तो फिर आप इंटरव्यू नहीं दे पाएंगे, ठीक। और इसके साथ जो है कई बार बच्चों के फ़ोन में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की फ़ोटो होती है तो वहाँ पे भी आप दिखा के उन्हें अपने जो डॉक्यूमेंट है वेरीफाई करा सकते हैं।
इसके साथ मैं एक और बात करूँगा कि डॉक जो इंटरव्यू है, इंटरव्यू का प्रोसेस क्या होता है। तो सबसे पहले तो आपको गेट के अंदर इंटर करना है और वहाँ पे जाना है जहाँ पे आपका वेरीफाई हो रहा है, ठीक है ना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है और इसी को बोलेंगे रजिस्ट्रेशन हो रहा है। तो यहाँ पे आपके सारे फोटोकॉपी देखते हैं और इसके साथ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देखते हैं। इसके बाद वहाँ पे आपको ओके करके ओके बोल के और आपके डॉक्यूमेंट के साथ एक नेक्स्ट रूम में भेज दिया जाएगा जहाँ पे इंटरव्यू चल रहा है, ठीक है ना। तो इंटरव्यू चल रहा होता है तो वो अलग रूम होता है और इसके साथ जो वेटिंग रूम होता है वो अलग होता है। बेसिकली क्या है कि स्कूल के जो कमरा होते हैं उन्हीं को इंटरव्यू रूम बना लेते हैं और उन्हीं को जो है आ, वेटिंग रूम बना लेते हैं, ठीक है ना। मान के चले इस वाले रूम में आपका रजिस्ट्रेशन हुआ, वेरिफिकेशन हुआ, ठीक है ना। फिर इस वाले रूम में मान के चले एक और रूम बना है और इस वाले रूम में आपको वेटिंग के लिए बोल दिया है और मान के चलते हैं आपका इस वाले रूम में आपका इंटरव्यू हो रहा है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से होता है। और जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद जो है आपका जो वेट है करीबन एक से दो घंटा या इससे भी तीन घंटा, इससे भी ज़्यादा करना पड़ता है, क्योंकि इस समय जो है कैंडिडेट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, करीबन तीन सौ से चार सौ कैंडिडेट आ रहे हैं एक या दो पोस्ट के लिए और वो भी कंट्रेक्चुअल पोस्ट के लिए, ठीक है ना। तो आपको दो तीन घंटे वेट करना होगा और जब आपका इंटरव्यू का नंबर आए फिर आप इंटरव्यू दे के आएँ।